जय हिंद साथियों, मेरे नेहा सोनू गौतम, इन साथियों का कहना यह है कि आखिर रेशा होता क्या है। तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, आज आपको क्लियर हो ही जाएगा कि रेशा आखिर हम किसको कहते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप इजी वे में समझ सकते हैं, इतना आसान है कि यार कुछ कह भी नहीं सकते हैं। यहाँ पर आप समझिए, यहाँ पर आप सबको बिल्कुल दिख रहा है रेशा, ओके, और रेशा का इंग्लिश क्या होता है, fibre, ओके। तो गाइज यहाँ पर आपको परिभाषा में मैंने लिख क्या रखा है, तो गाइज यहाँ पर आप सब समझिए, महीन सूत, यानी आप रेशा को महीन सूत भी कह सकते हैं या आप तंतु भी कह सकते हैं। तो रेशा को हम महीन सूत भी कह सकते हैं या तंतु भी कह सकते हैं, या हम इजीली कहें तो पतला सा रस्सी भी कह सकते हैं, ओके। तो रेशा का परिभाषा क्या हो जाएगा, तो मैंने लिख रखा है बुनावट के रूप में पाए जाने वाला पतला सा पदार्थ ही आपको क्या कहलाता है, रेशा कहलाता है। यानी बस आपको ख्याल रखना है कि पतला सा वो पदार्थ जिससे हम स्वेटर और साल कुछ भी बनाते हैं हमारे शरीर में पहनने के लिए, तो वही पतला सा धागा, यानी पतला सा धागा ही आपको क्या कहलाता है, रेशा कहलाता है, ठीक है। तो पतला सा धागा को हम क्या कहेंगे, रेशा कहेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं महीन सूत, यानी पतला सा धागा ही आपको क्या कहलाएगा, रेशा कहलाएगा, ओके। और गाइज हमारा जो रेशा हो सकता है, या तो आप रेशम का ले सकते हैं पतला सा धागा, या तो आप मूली का पतला सा धागा ले सकते हैं, या फल का पतला सा धागा ले सकते हैं। तो वही आप पतला पतला सा धागा ही आपको क्या कहलाएगा, रेशा कहलाएगा, ओके। तो रेशा आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा, बस पतला सा पदार्थ ही आपको क्या कहलाता है, रेशा कहलाता है। या तो आप ऊन के ले सकते हैं पतला सा धागा, या तो आप कपास का ले सकते हैं, या तो कागज़ का ले सकते हैं पतला पतला सा पदार्थ, या तो आप पेड़ों की छालों के ले सकते हैं, या तो पॉलिस्टर आदि कुछ भी का आप ले सकते हैं। पतला पतला सा भाग ही आपको क्या कहलाता है, रेशा कहलाता है। मतलब हमारा जो शरीर में नस है ना, नस ही भी हमारे एक तरह से क्या है, रेशा ही है, ठीक है। तो गाइज रेशा आप इस तरह से समझ सकते हैं। बस आपको ख्याल क्या रखना है गाइज, पतला पतला सा पदार्थ जिससे हम लोग स्वेटर की बुनावट करते हैं, तो वही आपको क्या कहलाता है, रेशा कहलाता है, ठीक है। तो रेशा से आप कुछ भी बना सकते हैं अपने शरीर में पहनने के लिए, तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम स्वेटर ही बुनते हैं, ओके। तो रेशा तो आपको क्लियर रहा होगा, बिल्कुल क्लियर रहा होगा। और गाइज रेशा तो आपको समझ में आ गया कि महीन सूत यानी पतले चीज़ को हम क्या बोलेंगे, रेशा बोलेंगे, ओके। और गाइज यहाँ पर आपको ख्याल क्या रखना है गाइज, तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है रज्जू। अब ये रज्जू क्या है, तो हम पतले को तो क्या बोलते हैं, रेशा बोलते हैं, लेकिन उससे जरा सा मोटा हो जाएगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, रज्जू, ओके।
तो गाइज यहाँ पर मैंने परिभाषा में लिख रखा है मोटे तंतु को रज्जु कहा जाता है, यानी रज्जु कहे तो डोरी, डोरी कहे तो गाइज रज्जु, यानी रज्जु मैंने डबल लिख देखा है यानी रस्सी। तो मोटा रहेगा तो आपको क्या रखना है याद कि वो रज्जु ही है, या तो वो रज्जु हमारा हो सकता है ऊन का ले सकते हैं, कपास का, कागज़ के पेड़ों की छाल, पॉलिस्टर, कुछ भी का ले सकते हैं। वो मोटा सा धागा यानी मोटा सा रस्सी आपको क्या कहलाएगा, रज्जु ही कहलाएगा। ओके, तो आपको बिल्कुल आ गया होगा रेशा। तो रेशा अगर आपको समझ में आ गया हो तो आप यहाँ से जा सकते हैं। और गाइज मैं आपको बता दूं कि समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर ही निर्भर करता है। अगर हम कितना भी बकते हैं, अगर आप नहीं सुनिएगा तो आपको ये नहीं समझ में आएगा। तो ये आपको video कैसा लगा आप नीचे ज़रूर लिखिएगा, और आप हमसे जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा उस पर आप क्लिक कर दीजिए। ओके, तो bye bye, take care, best of luck.